हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम समझेंगे वर्ब। देखिए वर्ब को लेकर के ऐसी ऐसी लाइक जानकारी है कि आपको लगता है कि सर बहुत डिफिकल्ट चैप्टर है ये, लेकिन वर्ब बहुत आसान है। छोटी छोटी हर एक चीज आज की क्लास में मैं आपको बताऊंगा। देखिए मैंने एक कोटेशन भी लिखा है, अगर आप एक कोटेशन समझेंगे, जरा इस कोटेशन को समझिए क्या लिखा हुआ है कि if you know how to handle the verbs, if you know how to handle the verbs, if you know how to handle the verbs, you know how to handle the language. It means आपको अगर वर्ब की जानकारी हो गई तो आप किसी भी लैंग्वेज की जानकारी रख सकते हैं। Everything is just everything else is just a vocabulary, ठीक है। और बाकी जो चीजें हैं ना वो सिर्फ वोकैबुलरीज हैं। यानी अगर आपको वर्ब की अंडरस्टैंडिंग हो गई तो बहुत बेहतर तरीके से आप वर्ब को समझ पाएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज को समझ पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं जरा हम। ओके, तो लेसन आउटलाइन समझ लेते हैं, क्या-क्या चीजें समझेंगे। What are verbs, transitive and intransitive, finite, non finite, causative verbs. थोड़ा अलग तरीके से मैंने ये स्लाइड्स भी बनाने की कि थोड़ा सा आपको ये अच्छा लगे देखने में भी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। verbs को पहले हमने डिफाइन किया कि verbs होता क्या है। थोड़ा सा हमने फॉन्ट को छोटा रखा है यहाँ पे कि verbs are action words that express an action. Generally इसको आप एक्शन वर्ड्स कहते हैं, जो कि किस चीज को बताता है, एक्शन को बताता है, रन, ईट, जंप। और अ स्टेट ऑफ बीइंग, और किस चीज को बताता है, ये स्टेट ऑफ बीइंग को भी बताता है, like is, are, were. They are the heart of a sentence. याद रखेंगे इस पॉइंट को कि ये इंग्लिश लैंग्वेज का या इंग्लिश सेंटेंस का ना हार्ट होता है, दिल होता है। Indicating what the subject does, क्या इंडिकेट करता है कि सब्जेक्ट क्या करता है। Is verb can also show tense, ठीक है, यानी कि सब्जेक्ट क्या करता है या सब्जेक्ट क्या है ये चीज को बता रहा है। Verb can also show tense, verb से क्या पता चलता है आपका, टेंस का पता चलता है, present टेंस है, past टेंस है, future टेंस है। एस्पेक्ट्स, उसके एस्पेक्ट को पता चलता है। देखिए ये वाली चीजें बहुत गलत आपने पढ़ा होगा, अभी मैं आऊंगा टेंस का वाली वीडियोस लेकर के। तो कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है सर, कॉन्टिन्यूअस टेंस नहीं होता, कॉन्टिन्यूअस एस्पेक्ट होता है, कॉन्टिन्यूअस स्टेट होता है। परफेक्ट मूड बताता है, इंडिकेटिव है, इंपेरेटिव है, एंड वॉइस एक्टिव है, पैसिव है। यानी वर्ब इतनी सारी चीजें बताता है कि कोई कोई इंसान या कोई सब्जेक्ट जो क्या करता है, कोई सब्जेक्ट क्या है, और टेंसेज बताता है, उसके एस्पेक्ट्स को बताता है, ये बताता है आपके मूड को, ये बताता है आपके वॉइस को। यानी टेंस को इसीलिए heart of language, heart of English sentence कहा गया है। So they are crucial for conveying actions and events in a language. So ये काफी क्रूशल होते हैं। आई होप इतना पॉइंट समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, आगे चलते हैं।
What is transitive verbs? अच्छा, verbs लगाए तो इसको आप आर कर लीजिए। What are transitive verbs? Transitive verbs are action verbs. सबसे पहले समझेंगे कैसा verbs है, action verbs है that require a direct object, जिसको किस चीज की जरूरत होती है, एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है टू कंप्लीट their meaning, अपने मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए। अगर कोई ट्रांजिटिव वर्ब है और उसमें आप ऑब्जेक्ट नहीं लगा रहे तो वो इनकम्प्लीट सेंटेंस है, इस बात को मानिएगा जरा। She ate the apple, उसने एप्पल खा लिया, कोई पर्टिकुलर एप्पल होगा उसको खाने की बात कह गई। Ate is the transitive verb, she is the subject performing the action and apple is the object receiving the action. यानी जो एप्पल है वो एक्शन को क्या कर रहा है, रिसीव कर रहा है। The verb ate needs an object, the apple, to complete its meaning. यानी कि उसको एक अपना ऑब्जेक्ट चाहिए अपने मीनिंग को पूरा करने के लिए। कुछ लोग इतना लिख देते हैं आई ईट, मैं खाता हूं। अरे सर ये इनकम्प्लीट सेंटेंस है, ऐसे नहीं होता है। बट बहुत सारी किताबों में इस तरह के एग्जांपल्स लिखा होता है, आई रीड, आई प्ले। चलो प्ले तो किसी हद तक तो हो भी जाएगा, बट I ईट वाला तो संभव है नहीं, ठीक है। Without the object the sentence wouldn't make complete sense. देखिए इनकम्प्लीट होगा, गलत आप नहीं कहिए चल जाएगा, बट वो इनकम्प्लीट होता है। आइए इधर आइए जरा, एक और कोटेशन यहाँ पे लिखा है, after the verb to love to help is the most beautiful verb in the world. अगर लव की बात करें तो लव एक सबसे ज्यादा प्यारा और सबसे लाइक, uh, इंपॉर्टेंट कहिए या सबसे ज्यादा वैल्यूएबल कहिए, सबसे ज्यादा ब्यूटीफुल कहिए वर्ड तो है। उसके बाद जो दूसरा वर्ब है वो है आपका हेल्प। चलिए इस तरह की छोटी-छोटी जानकारी भी आपको मिलती रहेगी। अब आते हैं intransitive verb. Intransitive verbs are action words that don't need an object, यानी इसको किसी ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं पड़ती है टू कंप्लीट their meaning, अपने मीनिंग को पूरा करने के लिए। They express action that don't transfer to someone और समथिंग, यानी वो ऐसे एक्शन को बताते जो आगे जाता ही नहीं है, वो सब्जेक्ट से शुरू होकर सब्जेक्ट पे ही खत्म हो जाता है। For instance in the sentence she sleeps, अगर हम बात करें she sleeps, sleep is the intransitive verb because it does not require an object to make sense. जरूरत नहीं आप क्या लगाएंगे आगे में, I sleep, I sleep means I sleep, कहानी खत्म हो गई। It's just about what the subject she is doing, मतलब जो सब्जेक्ट वो क्या कर रहा है बस इतना बताना है, वो एक्शन किस पे किया जा रहा है ये बताने की जरूरत नहीं है। मेन पॉइंट्स आते हैं, intransitive verb don't need a direct object, इसको कोई डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है। They make sense on their own in a sentence, खुद से अपना मीनिंग बता लेते सर, ऑब्जेक्ट की हमको जरूरत नहीं है। They can be followed by, uh, adverbs और प्रेपोजिशन फ्रेज, प्रेपोजिशनल फ्रेज, उसके साथ या तो एडवर्ब्स लगा दीजिए या प्रेपोजिशनल फ्रेजेस लगा दीजिए, सेंटेंस का मीनिंग पूरा हो जाएगा। Sometimes, sometimes they are mistaken for linking verbs, कभी-कभी इंट्रांजिटिव वर्ब को कुछ लोग मिस्टेकनली क्या कह देते हैं, linking verbs. आज के इस लाइक, uh, सेशन में लिंकिंग वर्ब नहीं है, नेक्स्ट कभी सेशन में हम लिंकिंग वर्ब की चर्चा कर लेंगे।
चलिए, फाइनाइट वर्ब क्या होता है? अब finite verb is a form of a verb that, दो पॉइंट है इसमें, shows agreement with the subject in number and person, यानी कि एक ऐसा वर्ब जो सब्जेक्ट के नंबर और पर्सन के साथ अग्री करते हैं उसको हम फाइनाइट वर्ब कहते हैं। And is marked by tense, और उससे क्या बनता है? टेंस बनता है। दो चीज ध्यान रखेंगे, सब्जेक्ट के नंबर पर्सन के अकॉर्डिंग होगा और वो टेंस को मार्क करेगा, यानी कि उससे टेंस पता चलता है, present टेंस है, past टेंस है, future टेंस है। अगर समझिएगा सेंटेंस को, she plays the piano, they are swimming in the pool, he will finish his homework, we studied for the exam yesterday, the cat jumped over the fence. अब समझिए फाइनाइट वर्ब, ये देखिएगा प्लेज लिखा हुआ है जो सी के अकॉर्डिंग है, यहां पर आर लिखा है जो कि दे के अकॉर्डिंग है, विल जो कि ही के अकॉर्डिंग है, स्टडीड वी के अकॉर्डिंग और टेंस के अकॉर्डिंग, हम टेंस past में रखना चाहे, एंड कैट जम्प्ड तो अगेन ये टेंस के अकॉर्डिंग। तो जो वर्ब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा, सब्जेक्ट के नंबर और पर्सन के अकॉर्डिंग होगा, और जो टेंस को फ्रेम करेगा वो आपका फाइनाइट वर्ब होता है। आगे बढ़ते हैं, इनफाइनाइट वर्ब बेहतर है, इसके लिए आप यूज करिए नॉन फाइनाइट वर्ब। इनफाइनाइट से अच्छा क्या है, आप लिखिए non finite verb. Non finite verbs are verb form that do not indicate tense. इसको ना तो कोई टेंस से मतलब है, ना कोई पर्सन और नंबर से मतलब है। They can not function as the main verb, ये मेन वर्ब के जैसा काम भी नहीं करता है। And do not show when the action happens और हु परफॉर्म्स। एक्शन कौन करता है, एक्शन कब होता है, ये सबसे इसको कोई मतलब नहीं है। ये अपना फिक्स फॉर्म बना रखा है। जैसे आप समझेंगे आगे चल के कि swimming is the, swimming is fun, तो यहां पर ये जो है ये है आपका non finite verb. I enjoy reading, reading यहां पर है नॉन फाइनाइट वर्ब। अब हम जब नॉन फाइनाइट को अलग अलग करेंगे तो समझेंगे कि कौन कौन से नॉन फाइनाइट वर्ब होते हैं। लाइक सिंगिंग अगेन है non finite verb. The running water again देखेंगे ये है नॉन फाइनाइट वर्ब। आप यहां समझ रहे होंगे कि एडजेक्टिव के जैसा काम कर रहा है, तो ये चीज हम बाद में डिटेल में पढ़ेंगे। द ब्रोकन विंडो, यहां पर ब्रोकन जो है वो है non finite verb. The fallen tree, यहां पे जो फॉलन है वो है नॉन फाइनाइट वर्ब। तो I hope non finite verb समझ में आया। नॉन फाइनाइट वर्ब का ना तो सब्जेक्ट से कोई लेना देना है, ना वो टेंस बना सकता है, ना वो वॉइस बना सकता है, ना वो मूड बना सकता है, कुछ भी नहीं बना सकता है। उसका एक अपना फॉर्म है, बस वो कहीं कहीं आ जाता है, ठीक है। और कहां कहां आता है तो इसके डिटेल वीडियोस मैं बहुत जल्द लेकर आऊंगा। आगे आते हैं कॉजेटिव वर्ब। एक हमारा टर्म है कॉजेटिव verbs. क्या होता है causative verbs? Causative verbs are used to indicate that one person causes another person to do something. हम नहीं कर रहे हैं बल्कि हम किसी को कॉज कर रहे हैं कि भैया तुम कर लेना, ठीक है।
फॉर देम और ऑन their behalf, या तो उनके लिए या उनके तरफ से कर लेना। They express idea of causing something to happen और causing someone to do something, यानी कि ये एक्शन को होने में कॉज करता है, कॉज बनता है, कारण बनता है, जो कहना है आप कह दीजिए। जैसे आप समझिएगा इधर चार, आ, पांच एग्जाम्पल्स हैं। Radha had her car repaired, Radha ने अपना कार रिपेयर करवाया। तो यहां पर राधा ने कुछ नहीं किया है, ये जो रिपेयरिंग का काम है कोई और आदमी किया है, क्योंकि राधा ने किसी को कॉज किया होगा, किसी को बोला होगा, हो गया, आगे से काम करवा दिया गया। The teacher has his students write an essay every Friday. अब देखिए यहां पर हैज, एसे लिखने का काम बच्चों ने किया है, टीचर ने कुछ नहीं किया है। टीचर ने सिर्फ कहा कि भैया लिख लो तुम लोग, ठीक है। लिखने का काम किसने किया है? स्टूडेंट्स ने किया है। अगर ये दिक्कत हो रहा हो कि सर यहां पर वी थ्री आया है, यहां पर वी वन आया, तो ऐसा क्यों है, तो ये पॉजिटिव वर्ब की हमारी चैनल पर वीडियो ढूंढ लीजिएगा, उसमें आपको मिल जाएगा। नए वीडियोज भी मैं आपके लिए लेकर आ जाऊंगा। I got my son to cook dinner because I was tired, क्योंकि मैं थका था, अपने बच्चे से कहा कि भैया खाना बना ले तू। She made me watch a horror movie, उसने मुझे दिखाई बट देखा मैंने, ठीक है। तो ये सारे पॉजिटिव वर्ब के एग्जांपल्स हैं। My mom will help me decorate my flat, सिर्फ हेल्प करेंगी, करना आपको है, वो बता देंगे ऐसे ऐसे करना है, ठीक है। तो चलिए आई होप पॉजिटिव वर्ब समझ में आया। यहां पर जो सब्जेक्ट होता है वो खुद काम को नहीं करता बल्कि किसी और से करवाया जाता है। एंड अगर वीडियो पसंद आया हो तो इतने बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है जो साफ आपको दिख रहा होगा, लाइक शेयर और सब्सक्राइब। तो जल्दी से जाइए, ये काम जरूर कर दीजिए। धन्यवाद।